जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? और होली की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और जीवन में हमें तरक्की मिलती रहे, सफलता मिलती रहे, इसके लिए माता रानी के लिए इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें और अपने दोस्तों और रिश्तेदार सभी के संग इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो दोस्तों आज हम आपको होली से जुड़े एक दो नहीं पूरे 25 टोटके ऐसे बता रहे हैं जिससे आपकी ज़िंदगी का जीवन आपका बदल सकता है। बरसों से आ रही कई परेशानियां, कठिनाइयां आपके जीवन में सुगम हो जाएंगी। इस तरह से मान चलिए आपको किसी भी कठिनाई का मुंह नहीं देखना होगा। कुल मिला के सरल शब्दों में इस तरह से मान लीजिए दोस्तों कि होली के दिन इन टोटकों से आपके जीवन की हर समस्या का उपचार कर सकते हैं, हर कठिनाई को दूर कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हैं और हम आपको बारी बारी से सारे टोटके आपको बताते हैं। तो पहले नंबर का जो मैं आपको बता रहा हूँ, होलिका दहन के दिन आप अपने घर से उतारा गया टोटका, जैसे काली उड़द की जो दाने होते हैं वो आप काली तिल ले सकते हैं, या शरीर के उबटन को जब होली जल रही हो उस समय उसमें डाल दें, उससे आपके घर की सारी शक्तियाँ, आपकी सारी नकारात्मकता दूर हो जाएगी। घर, दुकान और कार्यस्थल की पर जो नज़र लग जाती है उसे भी उतारकर होलिका दहन में डालने से आपको लाभ होगा। भय और कर्ज से निजात पाने के लिए नरसिंह स्तोत्र का पाठ करना लाभदायक होता है। होलिका दहन के बाद जलती अग्नि में नारियल दहन करने से नौकरी की सारी बाधाएं दूर हो जाती हैं और सफलता, किसी कार्य क्षेत्र में सफलता चाहते हैं उसकी प्राप्ति के लिए होलिका दहन पर नारियल, पान, सुपारी भेंट करें, उसको जलती अग्नि में उसको डाल दें, उससे भी आपकी सारी बाधाएं दूर होती हैं। यदि घर में गृह क्लेश है तो उससे निजात पाने के लिए, सुख शांति के लिए होलिका अग्नि में जौ का आटा चढ़ाएं। होलिका दहन के दूसरे दिन राख लेकर उसे लाल रुमाल में बांधकर पैसों के स्थान पर रखने से बेकार के जो खर्च होते हैं, फालतू जो खर्च होते हैं वो रुक जाते हैं। दाम्पत्य जीवन में शांति के लिए होली की रात उत्तर दिशा में एक पाटा पर सफ़ेद कपड़ा बिछाकर उस पर मूंग, चने की दाल, चावल, गेहूं, मसूर, काले उड़द एवं काले तिल के ढेर पर नवग्रह यंत्र की स्थापना करें। इसके बाद केसर का तिलक करके घी का दीपक जलाकर पूजन करें। जल्दी विवाह के लिए भी होली के दिन आप सुबह एक पान के पत्ते में साबुत सुपारी, हल्दी की एक गांठ और शिव लेकर शिवलिंग पर चढ़ाएं और बिना पलटे आपको घर वापस आ जाना है। और अगले 5 दिन तक इसी प्रयोग को करें तो शादी के विवाह जल्दी बन जाते हैं। बुरी नज़र से बचाव के लिए गाय के गोबर में जौ, अलसी, कुश मिलाकर छोटा उपला बनाकर इसे घर के मुख्य द्वारे पर लटका दें। और होलिका दहन की रात तगर, काकजंघा, केसर को क्लीं कामदेवाय फट स्वाहा मंत्र अभित कर होली के दिन इसे अबीर गुलाल में मिलाकर किसी के सिर पर डालने से वह उस आपके वश में हो जाता है। होली की रात ओम नमो धनदाय स्वाहा मंत्र के जाप से धन में वृद्धि होती है।
आप चाहें तो 21 गोमती चक्र के लेकर होलिका दहन की रात शिवलिंग पर चढ़ाने से व्यापार में लाभ हो सकता है। माने आप बहुत आसान उपाय है, इनको ज़रूर करके देखिए। और उधार की यदि कोई रकम है आपकी डूबी हुई है, वापस नहीं कर रहा है, तो होलिका दहन पर जाकर अनार की लकड़ी से उसका नाम लिखकर होलिका माता से अपने धन की वापसी के लिए निवेदन करें और उसके नाम पर हरा गुलाल छिड़कने से आपको लाभ होगा। होली की रात 12 बजे किसी पीपल के वृक्ष के नीचे घी का दीपक जलाने से और उसकी सात परिक्रमाएं करने से सारी बाधाएं दूर होती हैं। गोमती चक्र, कोड़ियाँ और बतासे जलती होली में स्वयं पर से उतार कर होली में डालने से जीवन की हर बाधा समाप्त हो जाती है। यदि किसी व्यक्ति को लगता है कि उसके ऊपर मारण, उद्देशन, उच्चाटन, समूहन, वशीकरण से कोई विद्या करी गई है, किसी तांत्रिक विद्या का उपयोग किया गया है, तो उसमें आप होली की राख को जो सुबह जिस दिन होली खेली जाती है उस दिन आप होली की राख ले आएँ और उसको अपने शरीर पर लगाकर गर्म जल से स्नान करने से सारी शक्तियाँ दूर हो जाती हैं, सारी बुरी शक्तियों से आपको निजात मिल जाती है। और इसी का राख का आप एक ताबीज बना लें और उसको आप पहनें तो आपके ऊपर कोई भी तांत्रिक क्रिया नहीं कर सकता है। यदि किसी महिला का पति दूसरी महिला के संपर्क में है तो आप होली के दहन के समय देसी घी में दो लौंग, एक बतासा, एक पान का पत्ता और थोड़ी सी मिश्री, इन सभी वस्तुओं को होली जलने वाली आग में डाल दें और होली की सात परिक्रमा करें। जलती आग की जो होती है उसकी परिक्रमा करनी होती है। परिक्रमा करते समय एक गोमती चक्र अपने पति का नाम लेकर आग में डालें। ऐसा करने से महिला का पति उसके पास वापस लौट आता है। यदि किसी की जन्म पत्री में किसी ग्रह के दूषित प्रभाव चल रहे हैं, आपको परेशानियां जा रही हैं, तो आप होली दहन के समय देसी घी में दो लौंग, एक बतासा, एक पान का पत्ता, इन सभी वस्तुओं को होली में जलने वाली आग में डाल दें। अगले दिन उस राख को लाकर सर्वार्थ सिद्धि योग में शुद्ध करके बहते जल में प्रभावित कर दें। अगर आपको राज पक्ष से बाधा आ रही है, यदि कोई सरकारी बाधा आ रही है, तो होलिका के उल्टे फेरे प्रारंभ करें। ऐसा आपको तब करना है जब आपको कोई टोके नहीं। तो आप ऐसा देख रहे हैं, जब होलिका दहन के बाद सब लोग घर चले जाते हैं, उसके बाद आप इस उपाय को कर सकते हैं। और प्रत्येक फेरे की समाप्ति पर जो सफ़ेद आंकड़ा होता है या जो जैसा भी आंकड़ा आपको मिल जाता है, उस आंकड़े की जड़ को जलती होली में फेंकें। सात बार आपको ऐसा करना है, सात परिक्रमा लेनी है और सात आंकड़े की जड़ को होली में फेंकना है। और इस उपाय को करने से राज पक्ष से जो आपको दिक्कत जा रही है, प्रॉब्लम जा रही है, वो आपको सारी बाधाएं समाप्त हो जाएंगी। यदि किसी के ऊपर कोई भय का साया है तो होली पर एक नारियल, एक लौंग का जोड़ा, पीली सरसों, इन सभी वस्तुओं को लेकर पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से 21 बार उतारकर होली की अग्नि में डाल दें, सारा दुष्प्रभाव समाप्त हो जाएगा। यदि आपको बार बार आर्थिक हानि का सामना करना पड़ रहा है तो होलिका दहन की शाम को अपने मुख्य द्वार के चौखट पर दो मुखी आटे का दीपक जलाएं और चौखट पर थोड़ा सा गुलाल छिड़क कर दीप जलाकर रख देना चाहिए। दीपक जलाने के साथ ही मानसिक रूप से आर्थिक हानि दूर होने के लिए निवेदन करना चाहिए। यह उपाय बहुत कारगर होता है, इसको एक बार ज़रूर करके देखें।
यदि आप होलिका दहन जब होता है उसके बाद उसकी राख जो होती है वो बहुत महत्व रखती है। यदि होलिका दहन के बाद यदि कई लोग अपने घर पर राख ले आते हैं और ये राख कई तरह के दोषों के निवारण के लिए काफ़ी उपयोगी होती है। इस राख को कुछ चीज़ों के साथ मैं घर में रखकर केवल नेगेटिव एनर्जी ही दूर नहीं कर सकते बल्कि भाग्य को चमका भी सकते हैं। जैसे आप होली के दिन दूसरे दिन जो धुरड़ी माने होती है, होली खेली जाती है, उस दिन उस राख को लेकर आए और उसमें थोड़ी सी राई, खड़ा नमक मिलाकर, खड़ा नमक वो होता है समुद्री नहीं होना चाहिए, सौंधा नमक होना चाहिए, फलाहारी नमक बोलते हैं, जो गुलाबी से रंग का होता है, उसको मिलाकर किसी बर्तन में रख दें। ये बर्तन घर में किसी सुरक्षित जगह रखें जहाँ किसी की नज़र इस पर बार बार ना पड़ती हो। इस उपाय से नज़र दोष और बुरे समय से मुक्ति मिल जाती है, पैसों की तंगी दूर हो जाती है। और होली की रात यानी ये जो जिस दिन होली जलाई जाती है उस दिन को आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके बाद लगातार चालीस दिनों तक रोज़ एक बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है आपको। इससे हनुमान जी भक्त की सभी परेशानियां दूर कर देते हैं। और हो सके तो चालीस दिन तक आप हनुमान जी को लाल पुष्प जरूर चढ़ाएं। और यदि कुंडली में नौ ग्रह के कोई दोष चल रहे हैं, नौ ग्रह के कोई प्रॉब्लम जा रही है, आपकी समस्याएं जा रही हैं, तो होली की राख को शिवलिंग पर जरूर चढ़ाएं। और चाहें तो इसे साफ जल में ये राख मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं जल के साथ में। और साथ में दूसरे दिन होली पर किसी गरीब को भोजन जरूर कराएं, अपनी इच्छा अनुसार दान भी करें, इससे भी आपके बुरे समय दूर होता है। कुल मिलाकर होली की राख एक पवित्र राख होती है, एक शुभ होती है। और इस राख को माथे पर लगाने से सत्ताईस देवी देवता संतुष्ट होते हैं, खुश होते हैं। इस राख को लगाने का एक नियम है, इसे बाईं ओर से दाईं ओर लगाना चाहिए। इस रेखा को त्रिपुंड कहा जाता है, जिसे स्वामी महादेव, महेश्वर और शिव हैं। इसे लगाने से रोग, शोक, भय सब दूर होता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं और कुछ नई रोचक जानकारियों के संग अगले वीडियोस में मिलेंगे। तब तक माता रानी की हम पर कृपा बनी रहे, इसके लिए वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। नीचे लाल बटन दिया उसको क्लिक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, जिससे आने वाले अच्छे अच्छे वीडियोज़ आपको समय पर मिलते रहें। जय माता दी दोस्तों।